जनवरी के महीने में जीप कंपनी ने यूरोपियन मार्केट में अपनी न्यू एसयूवी कार को लॉन्च किया था, जिसका नाम है एवेंजर। और जैसे ही ये कार ग्लोबल मार्केट में लॉन्च हुई, तब से इस कार ने बहुत सारे अवार्ड्स भी जीते हैं। पॉपुलर मीडिया कंपनी ऑटोकार ने भी इस कार को car of the year award दिया था। तो इस कार को लॉन्च हुए कुछ महीने ही हुए हैं और इसने बहुत सारे अवार्ड शो भी जीते हैं। लेकिन यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, जीप कंपनी इस कार को बहुत जल्दी इंडिया में लॉन्च करेगी। वो कब, उसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। लेकिन इस कार का मुकाबला इंडियन मार्केट में रहेगा टाटा नेक्सॉन के साथ, ब्रेजा के साथ, सोनेट के साथ, हुंडई वेन्यू के साथ। तो इस सेगमेंट के अंदर जीप की ये नई एसयूवी कार एंट्री करने वाली है। हालांकि यहाँ पर मेरे हिसाब से जीप कंपनी ने अपने आफ्टर सेल सर्विस के ऊपर काम करना चाहिए, अपनी कारों के प्राइसिंग के ऊपर फोकस करना चाहिए, तभी जाकर जीप का सेल थोड़ा सा इंप्रूव होगा। आज के डेट में जीप का लाइनअप आपको काफी बेहतरीन देखने को मिल जाएगा और जितनी भी जीप की कार इंडियन मार्केट में बिक रही है उनके अंदर आपको क्वालिटी नेक्स्ट लेवल देखने को मिल जाएगी। फीचर्स भी अच्छे खासे ऑफर करे हैं जीप ने। इन कारों के अंदर आपको ड्राइविंग का एक्सपीरियंस और सेफ्टी फीचर्स भर भर के मिलने वाले हैं। तो जीप कंपनी ने इन कारों को बेहतरीन बनाने के लिए कोई भी कसर नहीं छोड़ी है, लेकिन फिर भी आपको जीप कंपनी का सेल काफी कम देखने को मिल जाएगा। खैर, जीप कंपनी ने इस कार के अंदर 1.2 litre four cylinder turbocharge petrol engine दिया हुआ है, जिसके तहत आपको 156 पीएस की पावर आउटपुट और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। और ये कार हाइब्रिड इंजन के साथ भी आ जाती है, जहां पर आपको पावर आउटपुट थोड़ी सी एक्स्ट्रा मिलने वाली है। अगर मैं इस कार के लुक की बात करूं तो भाई ये कार फ्रंट से दिखने में काफी ज्यादा किलर लगती है और इसका रियर का फीचर और साइड का प्रोफाइल आपको डेफिनेटली पसंद आने वाला है। इसके फ्रंट में आपको जीप की सिग्नेचर ग्रिल का सेटअप मिलेगा, जो कि जीप कंपनी अपने बहुत सारे कारों के अंदर ऑफर करती है। सेम टाइप की ग्रिल्स यहाँ पर आपको मिलेगी विथ सेवन स्लॉट और यहाँ पर जीप कंपनी ने एक स्लिक एलईडी डीआरएल का ऑप्शन दिया है। उसी के नीचे आपको एलईडी हेडलैम्प का सेटअप भी मिल जाएगा और इस कार के अंदर फॉग लाइट भी ऑफर किया है। इसके फ्रंट में और रियर में आपको डुअल टोन कलर के बम्पर्स मिल जाएंगे, यानी सिल्वर स्किड प्लेट का ऑप्शन दिया हुआ है। तो ये कार फ्रंट से भी दिखने में काफी ज्यादा बेहतरीन लग रही है, लेकिन इस कार का साइड का प्रोफाइल भाई नेक्स्ट लेवल रखा है जीप कंपनी ने। इसके अंदर 16 इंचेस के diamond cut alloy wheels offer करे हैं और इंडिया में जितने भी जीप की कारें बिक रही है उन सभी कारों का अलॉय व्हील का डिजाइन आपको डेफिनेटली पसंद आने वाला है। और कुछ कार कंपनियां ऐसी भी होती है कि जो कि अलॉय व्हील के ऊपर फोकस नहीं करती, कुछ भी डिजाइन दे देती है और कार को उतारती है मार्केट में। लेकिन यहाँ पर जीप कंपनी ने हर एक चीज के ऊपर काम किया है। तो यहाँ पर आपको काफी बेहतरीन लुक के साथ इस कार के अलॉय व्हील का डिजाइन देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ इस कार के अंदर आपको डुअल टोन कलर का ऑप्शन मिलेगा। एक्सटीरियर में इसके ओआरवीएम के ऊपर आपको ब्लैक कलर की फिनिशिंग मिलने वाली है। रियर फेशिया की बात करूं तो इसका रियर का प्रोफाइल भी दिखने में काफी ज्यादा बढ़िया है। इसके अंदर आपको एलईडी टेल लाइट का सेटअप मिलेगा, रियर में स्पॉइलर ऑफर किया है, वाइपर का ऑप्शन आपको मिलेगा और रियर के बम्पर्स भी आपको थोड़े से स्पोर्टियर मिल जाएंगे। हालांकि इस कार के फ्रंट में और रियर में आपको पार्किंग सेंसर का ऑप्शन भी मिलेगा, जो कि सेफ्टी के हिसाब से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले आउट करता है। लेकिन अगर मैं इस कार के इंटीरियर की बात करूं तो इस कार का इंटीरियर कंप्लीटली नया रखा गया है। जब ये कार इंडियन मार्केट में लॉन्च होगी तो इस कार की पोजीशन आपको कंपास के नीचे देखने को मिल जाएगी, लेकिन कंपास से भी बेहतरीन आपको इस कार का इंटीरियर देखने को मिल जाएगा। इसके इंटीरियर में ड्यूल टोन कलर का यूज किया गया है। हालांकि कुछ मॉडल्स के अंदर आपको येलो कलर की फिनिशिंग देखने को मिल जाएगी डैशबोर्ड के ऊपर, जो कि दिखने में थोड़ा सा प्रीमियम लगता है। इसके अलावा एंटरटेनमेंट के लिए आपको 10.25 इंच का बड़ा सा टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा और ड्राइवर के लिए सेम साइज का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी ऑफर किया है। यू कनेक्ट नाम का कार कनेक्टेड टेक्नोलॉजी का ऑप्शन आपको मिलेगा। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल का फीचर आपको मिलेगा। मल्टी फंक्शन स्टीयरिंग व्हील दिया हुआ है। फ्रंट वेंटिलेटेड सीट्स आपको मिल जाएंगे। एम्बिएंट लाइटिंग का ऑप्शन आपको इस कार के अंदर नहीं मिलेगा, लेकिन इस कार के अंदर आपको सनरूफ का ऑप्शन मिलने वाला है। तो आपको इस कार के इंटीरियर में अच्छे खासे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज इस कार की पोजीशन आपको जीप कंपास के नीचे देखने को मिल जाएगी। तो इस कार की जो एक्सपेक्टेड प्राइस बताई जा रही है वो लगभग 7 या फिर 8 लाख रुपए से शुरू हो सकती है, लेकिन यहाँ पर मैंने एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज मिस आउट कर दी। जीप कंपनी ने इस कार को फ्रंट व्हील ड्राइव और ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम के साथ उतारा है, यानी इस कार के अंदर आपको फोर बाय फोर सिस्टम का ऑप्शन मिलने वाला है। और ये इंडिया में कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट के अंदर पहली ऐसी एसयूवी कार बनेगी जिसके अंदर आपको फोर बाय फोर का सिस्टम मिलेगा। कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट के ऊपर और एक सेगमेंट आता है जिसको मिड साइज एसयूवी सेगमेंट बोला जाता है, और उस सेगमेंट के अंदर आज के डेट में क्रेटा बिक रही है, सेल्टॉस बिक रही है, और उस सेगमेंट के अंदर फिलहाल के लिए दो ही ऐसी कार है जिनके अंदर आपको ऑल व्हील ड्राइव का सिस्टम मिलेगा। पहली है ग्रैंड विटारा और दूसरी है टोयोटा हाईराइडर। उस सेगमेंट में किसी भी बाकी कार के अंदर आपको ऑल व्हील ड्राइव का सिस्टम नहीं मिलेगा और उसके नीचे तो कोई सवाल ही नहीं बनता। तो यहाँ पर कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट के अंदर यानी टाटा Nexon Brezza सोनेट के सेगमेंट के अंदर जीप की ये कार एंट्री करने वाली है और इस कार के अंदर आपको फोर बाय फोर का सिस्टम मिल जाएगा। तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट है इस कार का, लेकिन मेरे हिसाब से इस कार की कीमत थोड़ी सी ज्यादा रह सकती है क्योंकि जीप कंपनी क्वालिटी के ऊपर कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करती, आपको बेहतरीन क्वालिटी ऑफर करती है। उसी वजह से आपको जीप की कारों की कीमत थोड़ी सी एक्स्ट्रा देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर इस कार के अंदर भी आपको अच्छी खासी क्वालिटी मिलेगी इंटीरियर में, एक्सटीरियर में। आपके हिसाब से इस कार की कीमत कितनी होनी चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना, और आपको ये कार कैसी लगी वो चीज़ भी आप जरूर बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इस वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लेना।